उग्र जी से पहले भी इनके माता-पिता की संतानें थी और कुछ ही दिन रहकर या तो जन्म लेते ही उनका देहांत हो जाता था। सारे घर की जिम्मेदारी जो है इनका बड़ा भाई संभालने लगता है। बेचे हुए पैसों में शायद ही इनकी माँ ने गुड़ लेकर खा लिया होगा, ऐसे भी बेचैन शर्मा इस पाठ में कहते हैं। तो जब ये पुलिस ने इनके भाई को पकड़ा तब भी इनके घर में खाने की समस्याएं उत्पन्न हो गई थी। प्रणाम, मैं रिहाना एस, अति उत्तम Vidhyaashram की HINDI प्रवक्ता। मेरे B.BA के सेकेंड Semester के जितने भी विद्यार्थी हैं, आप सबका मेरी कक्षा में स्वागत है। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, इस Semester जो आपके लिए APANI KHABAR जो पाठ है, इसके बारे में आज मैं आपको जानकारी दूंगी। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, पहले हम जो इस पाठ के लेखक हैं पांडे बेचैन शर्मा उग्र, इनके बारे में संक्षिप्त में जानेंगे। पांडे बेचैन शर्मा उग्र, उग्र जी का जो जन्म है वो सन 1900 में उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर में हुआ था और इन्होंने कहानियां, उपन्यास, कविता, निबंध, आत्मकथा, आलोचना, नाटक आदि विधाओं में अपनी लेखनी चलाई है और वे विश्वमित्र, स्वदेश, वीणा, स्वराज और विक्रम के संपादक भी थे। इनकी मृत्यु जो है वो 1967 को क्या है, इनकी मृत्यु दिल्ली में हुई थी। पांडे बेचैन शर्मा उग्र जी इसमें अपनी आत्मकथा को बताते हैं, जो इन पर बीती थी उसको इस पाठ में बताते हैं। उग्र जी ने बताया है कि आज 60 साल उनके हो गए हैं, फिर भी जो प्रारंभिक 20 साल तक जो इनके जीवन में संघर्ष रहा, जो इन्होंने बहुत सारी समस्याओं जो है इनकी जीवन में आई थी, उन समस्याओं का किस तरह से संघर्ष इन्होंने किया है, किस प्रकार उन्होंने क्या है बचपन से लेकर इनकी क्या है 20 साल तक बहुत ज्यादा ही इन्होंने क्या है अपने जीवन को बहुत ही गरीबी में, यहाँ तक कि उनको खाने तक के लिए खाना तक ठीक से नहीं मिलता था, ऐसी ऐसी समस्याओं से जूझते हुए शिक्षा तक जो है, शिक्षा तक इनको ठीक से मिल नहीं पाई। ये सारी बातें करते हुए इन्होंने इस पाठ में लिखा है। प्रस्तुत पाठ APANI KHABAR लेखक पांडे बेचैन शर्मा उग्र जी के द्वारा लिखित है। उग्र जी ने इस पाठ में अपनी आत्मकथा का बहुत ही अनूठा वर्णन किया है। इन्होंने अपने आप बीती के माध्यम से सामाजिक जीवन के विभिन्न समस्याओं का निरूपण किया है।
जो प्रस्तुत आपके लिए पाठ इसको उग्र जी ने लिखा है, इसमें इन्होंने अपने आप बीती जो है उसको यहाँ पर लिखा है। ये एक आत्मकथा है। इसके द्वारा जो समाज में जो कि बहुत सारी समस्याएं हैं उसका निरूपण इन्होंने इसमें किया है। इसमें इन्होंने निरूपण किया है। उग्र जी ने समाज में फैले रूढ़ियों, अंधविश्वास, मान्यताओं और बुराइयों का बहुत ही बारीकी से विवेचन और विश्लेषण प्रस्तुत किया है। और इस पाठ के माध्यम से जो समाज में अंधविश्वास है, मान्यताएं हैं और क्या है इस समाज में जो रूढ़ियां हैं, इन सारों पर ये सारी जो बुरी एक समाज को एक बुराई जो लग चुकी है, इसका बारीकी से इन्होंने इस पाठ में वर्णन किया है, इसमें विश्लेषण इन्होंने किया है। अपनी इस आत्मकथा में उग्र जी ने अभिजन्य वर्ग की कपटे वृत्ति का भी यथार्थ चित्रण किया है। और इस आत्मकथा में उग्र जी ने जो कि इस समाज में कुछ ऐसे कपटी लोग हैं, उनके स्वार्थ को और उनकी जो अभिजन्य वर्ग की कपटे वृत्ति का भी, कपटे वृत्ति का जो उनके काम है, जो दूसरों को ठगते हैं, दूसरों को दूसरों से सिर्फ क्या है अपने स्वार्थ को सतना ही उनका एक ढोंग होता है, ऐसे लोगों पर भी इन्होंने इस पाठ में व्यंग करते हुए ही लिखा है। उनको उन पर तीखा प्रहार करते हुए इस पाठ में इन्होंने लिखा है। उग्र जी जब जन्मे तो उनके जीने की उम्मीद नहीं थी, इसीलिए उन्हें कुछ पैसों में बेचा गया था। उग्र जी से पहले भी इनके माता-पिता की संतानें थी और कुछ ही दिन रहकर या तो जन्म लेते ही उनका देहांत हो जाता था। तो इस कारण उग्र जी के माता-पिता ने जब इनका जन्म हुआ, जब इनका जन्म हुआ तभी इनको बेचा गया था। इनको बेचा गया था ताकि वो जिंदा तो रहे। उनका अजीब नाम भी रखा गया। उन्होंने 60 साल की उम्र में अपनी आत्मकथा लिखी और बीते आरंभिक 20 वर्षों के बारे में बताया कि उन्होंने उस दौरान कितना संघर्ष किया। उनके पिताजी की बचपन में ही मृत्यु हो गई थी और उनके यहाँ खाने के लाले पड़े हुए थे, तो शिक्षा कहाँ से ले पाते। उस समय उनके समाज में अंधविश्वास और रूढ़िवादी का अंधेरा छाया हुआ था। सारे ब्राह्मण जजमानी के नाम पर भीख लिया करते थे। लेखक ने ऐसा कहकर तीखा प्रहार किया है।
तो यहाँ पर जो बेचैन शर्मा जी जो हैं वो एक ब्राह्मण जो लोग रहते हैं ऐसे ही मोहल्ले में इनका भी जन्म होता है। ये भी एक ब्राह्मण ही परिवार से थे, लेकिन इनके माता-पिता की बहुत सारी संतान जब भी जन्म लेती या कुछ दिन या कुछ महीने रहकर जबकि उनका देहांत हुआ करता था को तो एक संतान भी उनसे कह जीवित नहीं रह पाती थी। तो इनके माता-पिता जब बेचैन शर्मा जी का जन्म हुआ इनको बेच दिया जाता है और बेचे हुए पैसों में शायद ही इनकी माँ ने गुड़ लेकर खा लिया होगा, ऐसे भी बेचैन शर्मा इस पाठ में कहते हैं। और इनके मोहल्ले में जो है बहुत सारे ब्राह्मण लोग ही थे और जब बेचैन शर्मा जी को बेचा गया उस वक्त उनका नाम भी अजीब तरीके से रखा गया था, बेचैन शर्मा, तो इसीलिए इनका नाम बेचैन शर्मा पड़ा। फिर वे कह रहे हैं कि इनकी आत्मकथा जो है इन्होंने अपने 60 साल की उम्र में लिखा है और जो जन्म से लेकर 20 साल तक कैसे इनके जीवन में संघर्ष रहा और खाने के लाले तक पड़े हुए थे, साथ ही साथ जो है इनको क्या है शिक्षा तक प्राप्त नहीं हो सकी, क्योंकि खाने के लिए ही पैसे नहीं थे तो शिक्षा देने के लिए कहाँ से पैसे होते। और बचपन में ही इनके पिता का देहांत भी हो गया था। फिर बेचैन शर्मा जी यहाँ पर कहते हैं कि उस वक्त अंधविश्वास, रूढ़ियां और बहुत सारी मान्यताएं थी। ऐसे समय क्या है इनका जन्म हुआ था। तो इन अंधविश्वास समाज में किस प्रकार उन्होंने समस्याओं को झेला है इसके बारे में भी यहाँ पर वो कह रहे हैं और कह रहे हैं कि हाँ, जो अधिकतर ब्राह्मण इनके मोहल्ले में या इनकी गली में थे तो वे लोग जो है जजमानी के नाम पर, जजमानी के नाम पर भीख लिया करते थे। इन्होंने यहाँ पर व्यंग करते हुए एक तीखा प्रहार किया है। घर की सारी जिम्मेदारी लेखक के भाई संभालते थे। भाई जुआ खिलाया करता था, इसी से लेखक का घर चलता था। एक दिन पुलिस ने छापा मारा, उनके भाई गिरफ्तार हो गए। फिर काफी दिन मिर्जापुर में केस चलने के बाद भाई को 50 रुपए जुर्माना हुआ। इसके बाद लेखक के भाई अयोध्या की रामलीला मंडली में थे। फिर भाई ने लेखक को भी अभिनय में शामिल किया। लेखक के भाई के मित्र को ताल और स्वर यानी पक्के राग के संगीत और नाच सिखाया। फिर अयोध्या की रामलीला मंडली और भाई में अनबन हो गई। तो यहाँ पर इनके पिता का जब देहांत हो जाता है, इसके बाद जो है सारे घर की जिम्मेदारी जो है इनका बड़ा भाई संभालने लगता है। यहाँ पर इनकी माता भी दूसरों के घर काम करके क्या है इनकी जीविका चलाने में सहायता करती, और भाई तो शराबी था और साथ ही साथ जुआ खिलाकर क्या है इनके जुआ खिलाने के बाद जो पैसे इनको मिलते उसी से इनका घर चल पाता। तो इनके घर का जो खर्च है इनका बड़ा भाई जुए के पैसों से यानी जुआ खिलाकर जो उनसे पैसे आते उसी से इनके घर का गुजारा भी होता। इस तरह से इनका घर चलता था। तो यहाँ पर एक दिन जो है वो पुलिस ने छापा मार दिया और बहुत सारे लोग जो जुआ खेल रहे थे उनको भी गिरफ्तार किया गया। साथ ही साथ क्या है जो उग्र जी के भाई थे वो भी गिरफ्तार हो गए। मिर्जापुर में इनका केस चलने लगा। केस के बाद 50 रुपए इन पर जुर्माना लगाया गया। इसके बाद जब ये वहां से रिहा हुए, यानी जब वहां से रिहा हुए, इसके बाद जो है क्या है वे रामलीला मंडली में काम करने यानी अभिनय करने में शामिल हो गए इनके बड़े भाई। तो जब ये पुलिस ने इनके भाई को पकड़ा तब भी इनके घर में खाने की समस्याएं उत्पन्न हो गई थी और खाने के लिए भी बहुत ज्यादा ही इनको क्या है बहुत ज्यादा ही मुसीबतों को झेलना पड़ता था। खाने के लिए ठीक से खाना तक इनको नहीं मिला करता था। तो क्या है इनके घर का स्वामी सिर्फ भाई ही था। जब भाई क्या है जेल चला गया और केस चलने लगा, फिर जब उसकी रिहाई हुई तो वो क्या है रामलीला मंडली में उसे क्या है अभिनय के लिए वो चला गया। बचपन में भी वो एक रामलीला मंडली में काम कर रहा था। इनके पिताजी ने वहां से उसे खींचते हुए मारते हुए क्या है वापस लाए थे, लेकिन आज फिर से उसने रामलीला मंडली में काम करना शुरू कर दिया था। फिर यहाँ पर उग्र जी कहते हैं कि जब क्या है रामलीला मंडली में जब इनके भाई काम कर रहे थे, इनको भी उन्होंने अभिनय में शामिल किया। ये भी किसी और मंडली में काम कर रहे थे। वहां पर क्या है जो वेश्याओं के कपड़ों से जिस तरह से सुगंध आती है इसी तरह का श्रृंगार इनको करना पड़ता और भिन्न भिन्न प्रकार के अभिनय इन्हें करना पड़ता। तो इसके बाद इनके भाई ने इनको भी रामलीला मंडली में शामिल किया। यहाँ पर क्या है इनके भाई के मित्र ने इनको संगीत और नाचना, लड़कियों की तरह ठुमकना आदि इसे इनको सिखाया।
तो यहाँ पर वे भरत के पात्र को भी करने के लिए तैयार थे, लक्ष्मण के पात्र को भी करते, जानकी के पात्र को भी करते। इस तरह से उग्र जी ने क्या है, उग्र जी अभिनय में जो है अभिनय किया करते थे और इनके भाई और इनको भी अभिनय से कुछ पैसे मिलते तो इनके घर को चलाने में इनकी मदद हुआ करती थी। भाई तो शराबी ही था और क्या है यहाँ पर कोई एक पात्र को करने के लिए भी इनके भाई जो है रामलीला मंडली वालों से वादा करते हैं, क्योंकि भरत का पात्र करने वाला जो व्यक्ति था वो बीमार हो गया था और यहाँ पर इनके भाई कहते हैं कि उग्र इस पात्र को करेगा। तो उग्र क्या है भरत के पात्र को इतना अच्छी तरह से किया, क्योंकि यहाँ पर जब क्या है उग्र जी घर आए तो इनके भाई ने कहा अगर पा इस तरह का यानी भरत का अभिनय, भरत का जो अभिनय है वो ठीक से नहीं कर पाया तो मैं वहीं से पीटते हुए तुझे लेकर आऊंगा। तो यहाँ पर भाई के जो भाई का जो भय था उसके लिए क्या है भरत का पात्र करते वक्त इतना इन्होंने अच्छी तरह से किया कि जो दर्शक है उनके आंखों में आंसू आ गए। तो यहाँ पर ये भी क्या है जब राम से मिलते हैं यानी इस अभिनय में उस वक्त भरत और राम में जो प्रेम था, जो आंखों से उमड़ कर आता था, वही प्रेम की जो आंसू हैं उग्र जी के आंखों में निकल आए। तो ये था उनके भाई के भय से। तो ये पात्र जो है सभी लोगों ने बहुत ज्यादा ही पसंद किया। तो इस तरह से इन्होंने क्या है अभिनय जो है बहुत अच्छी तरह से करते थे, चाहे कोई भी पात्र क्यों ना हो उग्र जी उतनी ही अच्छी तरह से उसे निभाते थे। तो इसके बाद जो है भाई और जो क्या है रामलीला मंडली है उसके कोई एक मुख्य सदस्य से इन दोनों की क्या है अनबन हो जाती है। तो भाई उस रामलीला मंडली में काम करना छोड़ देते हैं। फिर ये दोनों घर आते हैं तो यहाँ पर उग्र जी को भी काम करने के लिए नहीं दिया जाता। तो फिर से वही खाने के लाले पड़ गए। फिर वही इनके घर के जो इनके घर में वही फाके होने लगे। फिर से खाने के लाले पड़ गए। लेखक के चाचा और चाची ने लेखक को गोद लिया और लेखक का दाखिला तीसरी कक्षा में किया। फिर चाची को भगवान की दया से संतान हुई। चाचा चाची अपने घर लौट गए। फिर लेखक गैर जिम्मेदार भाई के पास लौट आए। लेखक स्कूल में बीती घटना का जिक्र करते हैं। उनके स्कूल में लियाकत अली नामक एक कटमुल्ला जी थे, जो पढ़ाते पढ़ाते एक दिन हिंदुओं के देवता तो मेरे पजामे में बंद रहते हैं, यह कहा। मौलवी का इलाज करने लेखक ने अपने नाम से एक पत्र जय नारायण हाई स्कूल के प्रिंसिपल को लिखा।
इस कारण रजिस्टर से इनका नाम उड़ गया। फिर वहीं खाने के लाले इनको पड़ गए। उसी वक्त जब रामलीला मंडली में अभिनय करना दोनों ने छोड़ दिया, फिर से वही खाने के लाले पड़ गए। उसी वक्त इनके जो चाचा और चाची थे उन्होंने उग्र जी को गोद लिया और इनके भाई ने भी सोचा कि एक व्यक्ति का तो खाना कम हो जाएगा, इसलिए क्या है इनके भाई ने उग्र जी को गोद दे दिया, यानी इनके चाचा चाची को दे दी। इनके चाचा चाची इनको जो है उग्र जी को स्कूल में इनका दाखिला करवाते हैं। इनके चाचा चाची जो हैं स्कूल में इनका दाखिला करवाते हैं। उस वक्त इनकी उम्र ज्यादा थी और इनको क्या है इनके चाचा चाची जो हैं वो तीसरी कक्षा में इनका दाखिला करवाया था। और यहाँ पर क्या है यहाँ पर फिर से उनकी पढ़ाई शुरू हो गई थी। उग्र जी की प्रारंभिक शिक्षा भी काकाहारा तक हुई थी। उस वक्त वे एक बात कहते हैं कि जब उन वो स्कूली शिक्षा में थे, काकाहारा जब सीख रहे थे, उस वक्त उनको कहे अभी यानी हनुमान चालीसा पढ़ना चाहते थे। वो समझते थे कि सारे संकट हनुमान चालीसा पढ़ने से क्या है दूर होते हैं। उस वक्त उनके घर में खाना तक नहीं था, हनुमान चालीसा कहाँ से लेते। तो उसी स्कूल में एक बच्चा जो हनुमान चालीसा अपने कहे बैग में रखकर आता था, अपने बक्से में, तो इन्होंने क्या है उस हनुमान चालीसा को उठा लिया और हनुमान चालीसा पढ़ा। तो उस वक्त वो बताते हैं कि ये जो पढ़ाई का संकट था उससे मुझे मुक्ति हनुमान चालीसा से मिली। इस तरह की उनकी मान्यता थी। तो ये भी वो इस पाठ में जिक्र करते हैं। और यहाँ पर ये कहते हैं कि फिर से जो इनकी उम्र जो है वो बड़ी थी, लेकिन इनको तीसरी कक्षा में इनके चाचा चाची ने दाखिला दिलवाया, तो वहां से इनकी पढ़ाई शुरू हुई। और कुल दो ही वर्ष हुए थे कि इनके चाचा और चाची को जो है पुत्र लाभ हुआ। फिर वो कहे अपने पुत्र के साथ गांव लौट गए। फिर क्या था, इनके चाचा चाची को भगवान की दया से संतान प्राप्त हुआ, तो वे अपनी संतान के साथ क्या है फिर अपने गांव लौट गए। फिर से उग्र जी अपने क्या है भाई जो क्या है जो भाई था जो बहुत ज्यादा ही इनको डराता धमकाता, ऐसे भाई के हाथ फिर से वो आ गए। और अभाव वही खाने के लाले अभी भी उनके घर में थी। ऐसे क्या है घर में फिर से वो अपने भाई के पास लौट आते हैं।
फिर अपने स्कूल की एक घटना का जिक्र करते हैं। यहाँ पर उग्र जी कहते हैं कि उनके स्कूल में एक कटमुल्ला लियाकत अली नाम जिनका था वो थे। वे पाठ पढ़ाते पढ़ाते हिंदुओं के देवताओं का के बारे में भला बुरा कहते थे। वो कहते थे कि यह हिंदुओं के देवता जो हैं उनके पैजामे में बंधे रहते हैं। तो इस बात से जो हिंदू लो हिंदू बच्चे थे उन सबको बहुत ज्यादा ही बुरा लगता, लेकिन किसी में हिम्मत नहीं थी कि उनके प्रति कुछ कहे। तो यहाँ पर जो उग्र जी हैं उन्होंने अपने नाम से एक पत्र जो है लिखते हैं, कहे मुल्ला के प्रति जो एक मुल्ला के खिलाफ बातें करते हुए जिस तरह की वो यह हिंदू धर्म के बारे में या हिंदू देवताओं के बारे, बारे में जो इस तरह की बातें करते थे, इसके खिलाफ यानी मुल्ला के खिलाफ ये क्या है एक पत्र लिखते हैं। तो वो पत्र जो है क्या है जय नारायण हाई स्कूल के प्रिंसिपल के नाम लिखते हैं, क्योंकि जो इनकी स्कूल थी उसकी क्या है मुख्य ब्रांच तो जय नारायण हाई स्कूल ही थी, तो वहां पर किसी की हिम्मत नहीं होती पत्र लिखने की। लेकिन उग्र जी क्या है जय नारायण हाई स्कूल के प्रिंसिपल के नाम एक पत्र लिखते हैं। तो यहाँ पर जब हाई स्कूल के प्रिंसिपल के नाम ये पत्र लिखते हैं तब क्या है यहाँ पर क्या है जो लियाकत अली थे उनके खिलाफ कार्रवाई होती है। वो तो बचे नहीं, लेकिन उग्र जी का नाम भी जो है रजिस्टर से निकाला जाता है, क्योंकि अनुशासन के खिलाफ जाने की वजह से ये यहाँ पर वो कहते हैं। फिर ये एक गोष्ठी में लेखक ने तुकबंदी पढ़कर सुनाई जो अनुचित बात थी, उसके लिए हेडमास्टर से माफी भी नहीं मांगी। उसी साल परीक्षा में फेल हुए। फिर भाई के पास लौट आ रहे थे कि गांव की किसी आहोरन ने लेखक को दस रुपए का एक नोट देकर कहा, भाभी को दे दो। उसी पैसों से लेखक कलकत्ता चले विश्वनाथ त्रिपाठी से मिलने, लेकिन बहुत मुश्किल से लेखक जब वहां पहुंचे उनको पता चला कि विश्वनाथ जी कल रात चुनार चले गए। तो फिर इनको दूसरी स्कूल में इनके चाचा से ये आग्रह करके दाखिला लेते हैं। वहां पर जो है इनको इनके खाने का आयोजन भी हुआ और कुछ पैसे भी मिला करते थे लकड़ियां खरीदने के लिए। इस तरह से उनकी पढ़ाई वहां पर चल रही थी। लेकिन ये गोष्ठी में लेखक ने जो है एक तुकबंदी पढ़कर सुनाई, जो कि अनुचित बातें उसमें थी, लेकिन कहें किसी वहां पर हेडमास्टर को उन अनुचित बातें पसंद नहीं आती, लेकिन उग्र जी ने वहां पर क्या है माफी तक नहीं मांगी। फिर क्या है उसी साल फेल हो जाते हैं। तो जो इनको खाने के लिए जो भी मिला करता था, जितने पैसे मिला करते थे, ये सब बंद हो जाता है। फिर जो है वे अपने गांव लौटाते हैं। तो यहाँ पर फिर अपने भाई के पास जब वो गांव लौटते रहते हैं, तभी क्या है एक गांव की महिला ने जो है इनको दस रुपया देकर कहती है कि ये भाभी जी को दे देना। लेकिन उग्र जी जो है वापस लौटते समय ये सोचते हैं कि अगर वो फेल हो गए हैं, इस बात का पता अपने भाई को चला तो वो तो क्या है इनको बहुत ज़्यादा ही पीटेगा। इस भय से जो है वो उसी दस रुपए से क्या है रेलवे स्टेशन पहुंचते हैं। फिर गाड़ी क्या है कलकत्ता चले जाते हैं। वहाँ पर क्या है वे पैदल चलते हुए रास्ते में बहुत सारी बरसात भी होती है, बहुत सारी समस्याओं को वो झेलते भी हैं। फिर क्या है ऐसे तैसे वे मुश्किल से विश्वनाथ त्रिपाठी जी का पता पूछते हुए दफ्तर उनके पहुंचते हैं। तो जब वो वहां पर पहुंचते हैं तो उनको पता चलता है कि विश्वनाथ जी कल रात ही चुनार चले गए। इस तरह से उग्र जी ने अपने 20 साल में जितनी बड़ी-बड़ी समस्याओं को इन्होंने झेला था, किस तरह से अपने जीवन को गुजारने के लिए संघर्ष किया था अपनी आजीविका के लिए, और पढ़ाई के लिए भी इन्होंने किस तरह से पढ़ाई के लिए भी क्या है बहुत सारा संघर्ष किया, ये सारी बातें ये APANI KHABAR में ये लिखते हैं। तो पाठ आपका इतना ही था। अगली कक्षा में किसी और पाठ के बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। धन्यवाद।